डॉक्टर संजीव दुग्गल इंट्राऊकुलर लेंस की है इंट्राऊकुलर लेंस एक तरह दा आर्टिफिशल लेंस है जो असी कुद्रती लेंस दे जगाते पाने हां एक एक एक्टर्ट सर्जडी विच वरते जानदा है ओ लोग जिनामनों सफेध मुतिया दी शिलायत है उनना दा कुद्रती लेंस असी निकालके एक आर्टिफिशल लेंस जो इंट्राऊकुलर लेंस केंदे है और शी ओ इंप्लांट कर दे है डॉक्टर संजीव दुगल इंट्राऊकुलर लेंस किन्ने तरह दे हुन्दे हन् इंट्राऊकलोर लेंस कई ठराहद ने हो दे हां यह मौनो फॉक्कल हो सकते हं मल्टिünk मॉर्ड्गी ओ सब्लाराऊक्टा किता जाना है कि अधानूब केटा वाला लेंस माफक आएगा ओ लोग जिननों दूर दी निगा ठील चाहिए दी है और वो नेड़े वास्ते चश्मा लगावना चांदे हैं उन्हा वास्ते मोस्ली मॉनोफुकल लेंस पाया जान्दा है जेड़े बंदे चांदे हैं किसानों एनक दी लोड ना पवे उन्हों लोगानू मल्टी फ टर होनवास्ति चाहिए है त्लिके मेडिजम ठीक होनूर्यंवास्ते चुनों टॉरिक मल्टी मॉ्टी फॉकर या टोरीक प्लें ऊनला है दॉक्टर संजीव दुगल सानूर केड़ा लेंस होना चाहिए है उन्हों केडा वाला लेंस पायाकैँ है ड्यपैंड करता है कि थ्ल लोग ड्राइव कर दे हैं जो कहने हैं जो कहने हैं साड़ी ड्राइविंग बहुत जादा है आज रोज रात नूंट्राइव कर दे हैं करना चाने हैं तो एना लोका में चाहिए डॉफ लैंस पाने हैं कि थोड़ा बजट की है थोड़ी आफदी बंतर की है और तुसी आउटकम चो की चाने हो यह सब चीजा मला के डिसाइड किता जानदा है कि थोड़े वास्ते केड़ा लैंस सब तो गदिया होईगा डग्टर संजीव दगल आईयो एल सर्जरी नाल एस्टिक मैटिजम ठीक किता जा सकता है आईयो एल सर्जरी दुरान एस्टिक मैटिजम ठीक किता जा सकता है तौरिक लैंस इसे वासे बनाए गए हैं जो लोग चान्दे हम कि ऐसी सरफ दूदी निगा ठीक करिए और ना वासे प्लेन टौरिक लैंस पाया जानदा है जो लोग चान्दे हम सानु दूर नेड़े दीने का बिल्कुल ठीक होनी चाहिए पर एस्टिक मैटिजम है और टौरिक मल्टिफोकल लैंस पाया जानदा है टौरिक इड़ाफ लैंस भी पाया जानदा है और लोग जो बंदर आतरू ट्राइब कर दे हम सो एस्टिक मैटिजम मिल्कुल आयोल सर्जी ना ठीक किता जा सकता है डौर संजीव दगल आयोल सर्जी करवाँ तो बाद एनकल लगाऊन दी जरूत पैसकती है आयोल सर्जी तो बाद थानु चश्म दी लोड है कि निया इस तरे डेपैंड करता है कि उसी केड़ा लैंस पोया है ओ लोग जिन्हानने मॉनोफोकल लैंस पोया है और नुन रेड़े वाचे चश्मा लगाना ही पढ़ेगा वो लोग जिना ने इड़ उफ लेंज पॉया है उननों बहुत महीन पढ़न वास्ते एक बार पढ़न वास्ते एनगदी लोड पह सकती है उसी कोई भी लेंज पॉया हो उदे नाल असी 90-90% चांसिस होंते हैं कि तो अनगदी लोड नहीं पहेगी पर कई लोग का नूँ पाइंदस परसंट लोग का नूँ थोड़ा बहुता नंबर के वर रिग्रेस कर जानदा है यहां कई बड़ी आयोल पावर कैलेशन विच थोड़ी दी डिफरेंस रह जानदा है यह दे करके के वर नंबर लगाना पैस सकता है पर थोड़े 90 परसंट काम बिना चश्मे तो हो सकते हैं ओ लोग जिना ने मल्टी फोकल ने इस पाया है ति ओ चांदे हैं कि उननों एनक ना लगे पर पांच परसंट लोग एह होजे होंगे जिना नों टिश्मा पांदी लोट पैस अगदी है डाक्टर संजीव दुगल की आयोल सर्जी दर्दना कै आयोल सर्जी विछ दर्द नहीं होंदा प्राने जमादे मिच पैला इंजेक्शन लगा के करदे सन्ट आज कलता है टॉपिकल सर्जी होंदी है जिदे विछ दर्द बिल्कुल नहीं होंदा अफकोर्स ये डिपेंड करदा है थोड़ा सजी कलदा स्किल किनना है उनुके ना अनुबव है एप्रेशन करनदा ये थोड़ा मोतिया बहुत पक्या होया है थोड़ी पुतली नहीं फैल दी उदेश कोई दिक्कत है तो ऐसे लोगों नो इंजेक्शन लगांदी लोड पै वदी होई उमर विच इप आंदे अफटर 45-50 इस लेंस पैंदे है पर अटिसे भूब करनेटर मोतिया होंदा है जरन तो ही मोतिया होंदा है इंट्राउप्लोल न्स सारी उमर चलेगा एदा मैटीरियल कदी खराब नी होंदा ये सारी उमर चलता है हां कोई होर कारण होवे पर इंट्राउक्रोल रेंस सारी उमर चलन वास्ते हुंदा है। इंट्राउक्रोल रेंस सर्जडी नॉर्मली बिल्कुल ही सेव सर्जडी बनी जानी है। दिविच कॉंप्लिकेशन होंदे चांसिस बहुत ही काट जाने हैं। नवी नवी मशीना आगी हैं, नई लेजर हैं, जवे फ्लैक्स हैं, इस सब नाल थोड़ा कोई भी कॉंप्लिकेशन होंदे चांसिस बहुत ही मिनीमल हो जाने हैं। विद गुड़ मशीन, विद गुड़ सर्जिकल स्किल, विद गुड़ एक्यूप्मेंट, यौर चांसिस बहुत हैं, नवी कॉंप्लिकेशन होंदे हैं। जो चीज़ा होंदे हैं, जो पहला उसे कमिट कर सकते कि यह होएगा का नहीं होएगा, पर 97-98 परसन लोगा नो कोई कॉंप्लिकेशन कोई दिर्कत नहीं होंदे, इट इस वेरी वेरी सेफ सर्जरी। डॉक्टर संजीव दगल आयवल सर्जरी दा रिकवरी टाइम की हैं। जिदा मोतिया बहुत पक्या होएं, जिदा मोतिया बहुत सकत होएं, बहुत ज्यादा लेजर यूज होई होएं, उन्हा नो निगा साफ होंदे हैं। प्रेक्टिकली विदिन वीक यो आर बैक्टू नॉर्मन। डॉक्टर संजीव दगल की आयवल लेंस बदलन्दी जरूत होंदी हैं। आयवल लेंस बदलन्दी लोड नहीं पैंदी। आयवल जो एकवर ही पैजन्दा है और सारी उमर वास्ते हुंदा है। आयवल लेंस बदलन्दी लोड नहीं पैज सकती हैं। जिनों बहुत छोटे हुदे बच्पन विच लेंस पैगया और उन्दा बाल दा नंबर बहुत जादा बदल गया। आयवल बदलन्दी लोड नहीं पैंदी। डॉक्तर संजीव दगल आयवल सर्जी करवान दा प्रोसीजर की है। आयवल सर्जीर वास्ते कोई त्यारी करना दी लोड नहीं हुंदी। ये डे केर प्रोसीजर है। कुसी हॉस्पेटल आना है, अप्रेशन करा के दो-तन कैंटे बाद वापस चले जाना है। अप्रेशन करना दी लोड नहीं है। अप्रेशन करना जरूरी है। अप्रेशन करना दी लोड नहीं है। अप्रेशन करना दी लोड नहीं है। अप्रेशन करना दी लोड नहीं है।